हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव Testbook डॉट कॉम पे स्वागत करता है। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है mp patwari का एग्जाम जो है अब आने वाला है और मतलब मैं कहूँ तो तैयारी जो है अभी से शुरू कर देनी चाहिए। तो बहुत से लोगों का सवाल आ रहा था कि सर mp patwari की तैयारी कैसे शुरू की जाए, क्या सिलेबस होता है। तो दोस्तों मैं आपके लिए लेकर आया हूँ यहाँ पर mp patwari के लिए कैसे निकालें mp patwari परीक्षा। तो दोस्तों अंत तक बने रहिएगा, जहाँ पर आपको सारा कुछ समझ में आ जाएगा कि इसमें क्या क्या प्रोसेस होती है, हमें क्या पढ़ना चाहिए, कैसे पढ़ना चाहिए, सब कुछ यहाँ पर समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों हम इसी के साथ आगे बढ़ेंगे अपने दूसरे स्लाइड की तरफ। तो दोस्तों जैसे कि आपको पता है वी आर स्टूडेंट, हम एक विद्यार्थी हैं और दोस्तों विद्यार्थी के लिए एक मोटिवेशन कोट ज़रूरी होता है फॉर ए मोटिवेशन। तो दोस्तों छोटे मन में सपने बड़े होते हैं, छोटे मन में सपने बड़े होते हैं, पूरे करने के इरादे कड़े होते हैं। बिल्कुल सही बात है दोस्तों, अगर हमने किसी चीज़ को ठान लिया है तो वो हम करके ही दिखाते हैं, चाहे वो कुछ भी हो जाए। तो दोस्तों उसी को कहा जाता है एक स्टूडेंट, सच्चा स्टूडेंट जो अपने मन में ठान ले और पूरा करके दिखाए। इसी के लिए दोस्तों हम यहाँ पर मेहनत करेंगे और mp patwari में दोस्तों सिलेक्शन लेंगे। तो दोस्तों उसके लिए हमें सबसे पहले समझना पड़ेगा कि एग्जाम पैटर्न क्या होता है। तो एग्जाम पैटर्न समझने के लिए दोस्तों हम यहाँ पर देखते हैं कि देखिए दोस्तों यहाँ पर आपके सामने दिया हुआ है, पहले तो रिक्रूटमेंट कौन करने वाला है, रिक्रूटमेंट बॉडी कौन सी होने वाली है। तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों यहाँ पर एमपीपीबी कौन दोस्तों, एमपीपीबी कराती है दोस्तों एग्जाम, जिसका फुल फॉर्म क्या है, Madhya Pradesh professional examination board, ठीक है। एमपीपीबी यहाँ पर एग्जाम कराती है। दोस्तों इस पोस्ट का नेम क्या है, पटवारी है, ठीक है। कैटेगरी कैसी है दोस्तों, इसका सिलेबस दिया होगा, अभी आपको मैं बताऊंगा क्या सिलेबस है। एग्जाम लेवल क्या है दोस्तों, ये एक स्टेट गवर्नमेंट एग्जाम है। कैसा है दोस्तों, एक स्टेट गवर्नमेंट एग्जाम है। मोड ऑफ एग्जाम क्या है दोस्तों, ऑनलाइन एग्जाम होगा। मार्किंग स्कीम क्या होगी दोस्तों, एक मार्क्स मिलेंगे सही करने के लिए, अगर आप एक क्वेश्चन को सही करते हो तो आपको एक मार्क्स मिलेगा। दोस्तों नेगेटिव मार्क्स कोई भी नहीं होगा, नो नेगेटिव मार्क, ठीक है। और दोस्तों ये कैसा है, selection process computer based test होगा। कैसा होगा दोस्तों, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। तो दोस्तों हमें यहाँ पर एक चीज़ तो पता चल गई कि नेगेटिव मार्क नहीं है, इसका मतलब हमें क्वेश्चन तो सारे अटेम्प्ट करना है, चाहे बने या ना बने। बनेगा तो, तो हम बिल्कुल अच्छे से ही करेंगे, अगर लग रहा है कि नहीं भी बन रहा है तो हम वहां पर गैस करेंगे। तो इस दोस्तों एक एग्जाम में सोच लीजिए, पहले से ठान लीजिए कि कोई भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, हम गैस भी करेंगे अगर हमें वो आंसर नहीं आता है, लेकिन हम ज़्यादा से ज़्यादा तो तैयारी करके जाएंगे, ठीक है। तो उसके लिए दोस्तों हमें समझना पड़ेगा कि एग्जाम पैटर्न कैसा है, ठीक है। तो एग्जाम पैटर्न को यहाँ पे हम समझते हैं दोस्तों। तो आप देख सकते हो mp patwari एग्जामिनेशन पैटर्न 2022 के लिए जो है उसमें दोस्तों आपको यहाँ पे general knowledge, aptitude, Hindi, rural economy और कंप्यूटर नॉलेज यहाँ पर पूछा जाता है। मतलब अगर मैं सेक्शन में डिवाइड करूँ तो one two three four five section में डिवाइड है, जिसमें दोस्तों एक आपका हिंदी लैंग्वेज यहाँ पर इंक्लूड है। अब मैं बात करता हूँ तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने आते हैं, तो दोस्तों हर सेक्शन से 20 20 20 क्वेश्चन आते हैं। तो दोस्तों अगर मैं बात करता हूँ जीके की, क्योंकि दोस्तों जनरल नॉलेज हम यहाँ पर देखने वाले हैं, तो 20 नंबर दोस्तों ये यहाँ पर क्या करता है, कंटेन करता है। हालांकि हम इस पर सिलेबस पूरा देखेंगे, लेकिन हम फोकस किसको कर रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे जनरल नॉलेज, क्योंकि हमें जीके यहाँ पर तो अपनी कड़ी करनी है, ठीक है। तो कैसे कर सकते हैं वो हम यहाँ पर समझेंगे, ठीक है। दूसरी चीज दोस्तों आपको दिया है एप्टीट्यूड टेस्ट, सारे मिला के दोस्तों 100 यहाँ पे प्रश्न आपको मिलेंगे, 100 नंबर का पेपर है। और ये याद रखिएगा 100 के 100 क्वेश्चन हमें अटेम्प्ट करके आना है, क्योंकि इसमें दोस्तों नो नेगेटिव, कोई भी नेगेटिव मार्क्स नहीं है, तो हमें ये पूरा पेपर करके आना है, ठीक है। अब आता है दोस्तों कि यहाँ पे दो घंटे आपको मिल रहे हैं, कितने दोस्तों, दो घंटे, मतलब दोस्तों 60 इंटू सिक्सटी, दोस्तों 60 मिनट मिल रहे हैं ना आपको, 60 मिनट प्रति घंटे होते हैं ना, तो दोस्त प्रति घंटे में क्या बोलूं, एक घंटे में 60 मिनट, तो टोटल कितने हो गए सेकंड दोस्तों, 3600 सेकंड हो गए क्या, फटाफट बताइए, यहाँ पे 3600 सेकंड हो गए क्या, सभी लोग बताइए, 60 मिनट 60 मिनट, ठीक है, यहाँ पे 3600 सेकंड हो गए, ठीक है। अब यहाँ पे बात करूँ दोस्तों, एक घंटे में आपके 3600 सेकंड होते हैं, दो में कितने हो गए, 7200, कितने दोस्तों, 7200, और हमें 100 क्वेश्चन करने हैं, तो मतलब एक क्वेश्चन करने के लिए दोस्तों हमें 72 सेकंड मिल रहा है। कितना मिल रहा है दोस्तों, 72 सेकंड। दोस्तों बहुत लंबा अच्छा खासा समय मिल रहा है, इसमें कोई भी कमी नहीं है, ठीक है। क्या दोस्तों आपको दो घंटे मिल रहे हैं, मतलब साठ इंटू साठ, ठीक है, दो घंटे। यहाँ पे दोस्तों एक घंटे में आपको पता है कि 3600 सेकंड होते हैं, दो में कितने होंगे, 7200, और एक घंटे में मतलब 100 क्वेश्चन करने हैं तो एक क्वेश्चन करने के लिए 72 सेकंड, बहुत सफिशिएंट टाइम मिल रहा है। यहाँ पर हम आसानी से हर किसी क्वेश्चन को कर सकते हैं, ठीक है। अब हमें यहाँ पे समझना होगा कि सिलेबस क्या है। तो दोस्तों मैं जनरल नॉलेज पे एम्फेसाइज ज़्यादा करूंगा, हालांकि मैंने आपके सिलेबस कंप्यूटर और रूरल पंचायती का भी रखा है, आप इसको चेक कर सकते हैं, ठीक है। जीके की अगर बात करूं दोस्तों, करंट अफेयर से पूछा जाता है, स्टैटिक जीके से, बैंकिंग अवेयरनेस से, इंटरनेशनल नॉन अवेयरनेस से, अब यहाँ पे कंट्री से, करेंसी से, कैपिटल से, बुक्स, ऑथर, अवार्ड, और यहाँ पे दोस्तों मैं बात करूँ prime minister scheme, government policies और इंपॉर्टेंट डेट एंड इवेंट्स। अब दोस्तों यहाँ पे जीके में इतना तो कुछ तो इन्होंने लिख दिया, लेकिन दोस्तों अब जब आप एग्जाम देने जाओगे तो इसमें एमपी जीके भी बहुत पूछी जाती है। क्या पूछी जाती है, मध्य प्रदेश जीके। नाम बस दोस्तों जीके है, इसका मतलब ये नहीं कि वो यूनियन जीके पूछेंगे या सेंट्रल जीके, उसमें मध्य प्रदेश जीके भी बहुत सारा इंक्लूड रहेगा। हालांकि टॉपिक यही रहेंगे, हो सकता है वहां पर आपसे क्या पूछ लिया जाए, वहां से आपसे पूछ लिया जाएगा रिवर के बारे में मध्य प्रदेश के, या फिर माउंटेन के बारे में, या फिर मिट्टी के बारे में, कोई ना कोई क्वेश्चन वहां पर आएगा ही आएगा, ठीक है, ये याद रखिएगा। तो ये दोस्तों सिलेबस है जीके का। अब दोस्तों आपके लिए यहाँ पे रूरल इकोनॉमी का भी दिया है, जहां पर आपको पंचायती सिस्टम पूरी पूछी जाती है, ठीक है, वो थ्री टीयर सिस्टम पूछेंगे, मनरेगा के बारे में पूछेंगे, स्कीम के बारे में पूछेंगे।
जो आपके एमपी में देखने को है, ठीक है, या न्यूज़ में रही है। और दोस्तों कंप्यूटर नॉलेज में यहाँ पर दोस्तों बेसिक नॉलेज पूछेंगे, software, hardware, input output device, यहाँ पर सीपीयू के बारे में, नेटवर्किंग के बारे में, इंटरनेट के बारे में, ये सब के ऊपर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हम यहाँ पे जीके की बात कर रहे हैं दोस्तों, तो जीके में एक चीज याद रखनी है दोस्तों, अभी आपको जब आप तैयारी स्टार्ट कर रहे हो तो सबसे पहले मध्य प्रदेश जीके पे हम जाएंगे, ठीक है। मध्य प्रदेश जीके को हम जब स्ट्रॉन्ग कर लेंगे उसके बाद दोस्तों आपको पता है 20 नंबर का आ रहा है, जीके कितने का आ रहा है, 20 नंबर का आ रहा है दोस्तों। तो 20 नंबर कम नहीं होता है दोस्तों, 20 नंबर बहुत है 100 नंबर में से, और यही दोस्तों आपको क्या करेगा, रैंक बनाने में हेल्प करेगा अगर आप जीके अच्छे से करके जाते हो, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए 20 नंबर आपके करने ही करने हैं, ठीक है। तो इसमें दोस्तों आप इसको डिवाइड कर लीजिए, हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी डिवाइड कर लेंगे आप वहाँ पे, ठीक है। और दोस्तों वहाँ पर एक एक टॉपिक क्या करेंगे, स्टार्ट करेंगे। लेकिन स्टार्ट कैसे करें, सबसे बड़ा क्वेश्चन यही आता है कि हम स्टार्ट कहाँ से करें और किससे करें, ठीक है। तो दोस्तों आपको सबसे पहले क्या करना है, we need to focus on, मतलब हमें फोकस कहां पर करना है, सबसे पहले पीवाईपी। अब आप पूछेंगे सर पीवाईपी क्या है, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, मतलब जो इससे पहले एग्जाम हुए हैं पटवारी के, उसका हमें क्वेश्चन पेपर या फिर हमें वो क्वेश्चन चाहिए जो पिछले साल पूछे गए थे या अभी तक पूछे गए हैं, ठीक है। उसको क्यों हम सॉल्व कर रहे हैं दोस्तों, वहां से हमें पता चल जाएगा कि किस फॉर्मेट के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। सेकंड, कौन से टॉपिक से कितने क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, मतलब वेटेज पता चल जाएगा, ठीक है, लेवल पता चल जाएगा दोस्तों यहाँ पर कि किस लेवल के क्वेश्चन आ रहे हैं। तीन चीजें आपको जैसे ही पता चल जाएंगी, अब आपको क्या करना है, उस टॉपिक के क्वेश्चन को प्रैक्टिस करना है। क्या करना है, मान लीजिए आपको पता चल गया कि भैया यहाँ पर फॉर्मेट पता चल जाएगा, फिल इन द ब्लैंक्स आ रहा है, मैच द कॉलम आ रहे हैं, वन लाइन सेंटेंस मतलब या वन सेंटेंस क्वेश्चन आ रहे हैं। वेटेज आपको पता चल जाएगा कि ज्योग्राफी से ज़्यादा पूछा गया है या फिर हिस्ट्री से ज़्यादा पूछा गया है या फिर करंट अफेयर से ज़्यादा पूछा गया है, ये आपको यहाँ से पता चल जाएगा। लेवल पता चल जाएगा यहाँ से दोस्तों। इसके बाद दोस्तों टॉपिक उठाइए, उस टॉपिक जिसमें से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए थे उस टॉपिक को यहाँ पे पढ़ना स्टार्ट करिए। वो टॉपिक कंप्लीट होते ही दोस्तों उस सब्जेक्ट उठाइए, यहाँ पे स्टार्ट कर दीजिए करना। मतलब आप कर क्या रहे हो, टॉपिक उठा रहे हो, प्रैक्टिस कर रहे हो, रिवीजन कर रहे हो, ठीक है। तो वही दोस्तों मैंने यहाँ पे लिखा है, it will give you the idea that what kind of question asked and topic weightage. दोस्तों यहाँ पर आपको एक आइडिया पता चल जाएगा प्रीवियस ईयर से कि किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं और क्या वेटेज रहता है। और दोस्तों प्रैक्टिस से क्या होगा, practice makes a man woman perfect. जितना आप प्रैक्टिस करोगे दोस्तों, कहा जाता है जितना दोस्तों प्रैक्टिस किया जाता है उतना ही एक इंसान जो है उस काम में एकदम सक्षम होता चला जाता है और अच्छा इंप्रूव कर जाता है। जब दोस्तों आप टॉपिक और सब्जेक्ट यहाँ पे कंप्लीट कर लोगे, प्रैक्टिस और रिवीजन कर लोगे, तब आप कहाँ पर आओगे, मॉक टेस्ट में। अब मॉक टेस्ट क्या होता है, इसमें फ़ायदे क्या हैं, ये अभी हम देखेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, कि यहाँ पे वेटेज क्या है। जो हमने वे टू प्रोग्रेस देखा, अभी हमने पीछे देखा ना वी नीड टू फोकस, इन तीनों पे फोकस करने पे हमारा प्रॉफिट क्या होगा, परसेंटेज प्रॉफिट क्या होगा, मतलब लाभ क्या है हमारा अगर इनको हम फॉलो भी करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आप देख रहे होगे प्रीवियस ईयर पेपर। तो दोस्तों प्रीवियस ईयर पेपर आपके एग्जाम को पास करने के लिए 20% आपको आगे ले जाता है आपके रास्ते पे, या मैं कहूँ आपके राह में मंजिल पाने के लिए, ठीक है। सेकेंड दोस्तों यहाँ पर है प्रैक्टिस। प्रैक्टिस दोस्तों सबसे ज़्यादा दोस्तों मैं कहूँ 40%, जितना आप यहाँ पे प्रैक्टिस करोगे उतना ही आप क्या हो जाओगे, उसमें स्ट्रांग होते चले जाओगे। एक दिन आपको खुद महसूस होगा कि आपने अच्छा परफॉर्मेंस कर रखा है। फिर लास्ट होता है दोस्तों मॉक टेस्ट। मॉक टेस्ट दोस्तों 40%, यहाँ पर जितना मॉक टेस्ट लगाओगे आप उतना आगे चले जाओगे, क्योंकि देखिए मॉक टेस्ट से आपको क्या क्या मिलेगा, एक तो टाइम मैनेजमेंट मिलेगा, क्या मिलेगा, टाइम मैनेजमेंट, ठीक है। दूसरा क्या मिलेगा दोस्तों, टाइम मैनेजमेंट के अलावा आपको मिलेगा यहाँ पे स्पीड, ठीक है, क्या मिलेगी, स्पीड, एक्यूरेसी। दोस्तों यहाँ पर आप समय बचाना सीख जाओगे, स्पीड हो जाएगी आपको, मतलब क्वेश्चन हल करने की जो एक आ, कहते हैं गति वो बढ़ जाएगी, और उसमें दोस्तों एक्यूरेसी भी आपकी बढ़ जाएगी जितना आप मॉक टेस्ट लगाओगे, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर जो मॉक टेस्ट आप लगा रहे हो, टॉपिक आप अपने क्लियर कर रहे हो, उस समय आपको अपने साथ एक डायरी रखनी है, एक शॉर्ट नोट्स रखना है, ठीक है। अब शॉर्ट नोट्स बनाएंगे ना दोस्तों, क्योंकि वो एग्जाम के समय वही हेल्प आने वाले हैं, तो वो हम क्यों बना रहे हैं, उसमें हम सारे फॉर्मूले लिखेंगे, टिप्स एंड ट्रिक्स अगर हमें कोई बन रही है तो वो लिखेंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे नेशनल पार्क याद करने हैं एमपी के, ठीक है, जितने भी राष्ट्रीय उद्यान है वो याद करने हैं। तो दोस्तों उसके लिए हमने अगर कोई ट्रिप बनाई है या ट्रिक बनाई है तो वो ट्रिक को हम क्या करेंगे, फटाफट से शॉर्ट नोट में लिख लेंगे, या फिर हम डायरी में लिख लेंगे, या हमें कहीं पे फॉर्मूला दिखा कोई सा, या शॉर्ट नोट दिखा, या टिप दिखा, या ट्रिक दिखा, वो हम नोट कर लेंगे। क्यों? क्योंकि दोस्तों will help you to memorise the यहाँ पर टॉपिक। क्या दोस्तों, टॉपिक, जो भी आपका टॉपिक है उसको मेमोराइज करने में ये हेल्प करेगा, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद क्या करना है, यहाँ पर दोस्तों आपको मैंने ऑलरेडी बता रखा है, जब आप मॉक टेस्ट सॉल्व करोगे तो ये आपको प्रॉफिट मिलेगा, टाइम मैनेजमेंट, एक्यूरेसी, स्पीड और स्किप। स्किप दोस्तों यहाँ पर हम नहीं करेंगे, क्यों? स्किप मतलब होता है दोस्तों तब हम करते हैं जब नेगेटिव मार्क होता है। यहाँ पर मैंने इसलिए रखा है स्किप को जिससे मैं आपको एक्सप्लेन कर सकूँ। यहाँ पे दोस्तों नो नेगेटिव मार्क्स, कोई भी मार्क्स नेगेटिव नहीं होने वाला है अगर आप गलत भी करते हो क्वेश्चन को, तो मतलब स्किप वाला तो कोई क्वेश्चन यहाँ पे काम ही नहीं है। तो स्किप को दोस्तों हम कोई भी क्वेश्चन को छोड़ेंगे नहीं, चाहे जो हो जाए, क्योंकि यहाँ पे कोई भी नेगेटिव मार्क नहीं है, ठीक है। अब नेगेटिव मार्क नहीं है तो यहाँ पे कोई भी नहीं छोड़ेंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये फायदा रहेगा मॉक टेस्ट का, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आता है कि जब आप तैयारी कर रहे हो, ठीक है, तो जीके में दोस्तों सबसे पहले मैंने आपको बताया कि वेटेज वाइज चलिएगा, ठीक है। तो करंट अफेयर दोस्तों, करंट अफेयर पहले उठाइएगा, फिर दोस्तों आप स्टैटिक जीके, स्टैटिक जीके जैसे मतलब कोई नृत्य है, ठीक है, मध्य प्रदेश का कोई मंदिर है, या फिर मैं बात करूँ कोई ट्राइब्स है, मतलब अनुसूचित जनजाति है, ठीक है, तो उनके बारे में यहाँ पर हम सबसे पहले पढ़ेंगे क्योंकि इससे क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं। फिर दोस्तों हम सेंट्रल जो जीके है उसके बारे में पढ़ेंगे। तो ये दोस्तों इस तरीके से अगर आप पढ़ते हो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाते हो, टॉपिक पढ़ते हो, यहाँ पे सब्जेक्ट करते हो, तो आप आसानी से mp patwari को क्रैक कर जाओगे।
तो मैं उन सभी दोस्तों को जिनके एग्ज़ाम हैं, जो देने जा रहे हैं, तो मेरी और पूरी Testbook की तरफ से best of luck, may you come with a flying colour. मतलब आप यहाँ पर जाओ और इस युद्ध को जीत कर आओ, उभरते हुए रंग की तरह भर कर आओ, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर लेकिन आपके लिए Testbook हेल्प करने के लिए क्या लेकर आया है दोस्तों, आपके लिए ऑफर। ऑफर क्या है दोस्तों, यहाँ पे चार सौ निन्यानवे में दोस्तों आपको सालाना पास मिलता है, लेकिन लेकिन अगर आप Coupon Code, क्या दोस्तों खरीदते वक्त Coupon Code यूज़ करते हो गैम पास, क्या दोस्तों गैम पास, तो आपको पच्चीस प्रतिशत का डिस्काउंट मिल जाएगा। कितना दोस्तों, पच्चीस प्रतिशत का। मतलब दोस्तों जो आपको चार सौ निन्यानवे में सालाना पास मिल रहा है, वहां पर अगर आप Coupon Code गैम पास यूज़ करोगे तो दोस्तों आपको तीन सौ चौहत्तर में सालाना पास मिलेगा। मतलब एक सौ पच्चीस रुपये डायरेक्टली आपको क्या मिलेंगे, डिस्काउंट मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पर एक एग्जाम नहीं कवर्ड है, बहुत सारे एग्जाम कवर्ड हैं। कितने दोस्तों, पाँच सौ से भी ज़्यादा एग्जाम कवर्ड हैं, तिरालीस हज़ार से भी ज़्यादा मॉक टेस्ट यहाँ पर अवेलेबल है। कैसे बाय करना है दोस्तों, आपको यूट्यूब पे जाना है, इस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, टीचर्स लिंक, उसको क्लिक करिएगा, वहां पर सारी डिटेल्स आ जाएंगी। आपको कूपन अप्लाई कर देना है वहां पर गैम पास, क्या दोस्तों G A M P A S S, इसको जैसे अप्लाई करोगे आपको क्या मिलेगा, डिस्काउंट इंस्टेंट मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे सभी लोगों को बेस्ट ऑफ लक, अच्छे से एग्जाम दीजिएगा। और दोस्तों यहाँ पर ये सेशन अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ठीक है। Thank you for watching this video और सभी को बेस्ट ऑफ लक।